दोस्तों स्वागत आपका हमारी स्प्रिंग की सीरीज में तो आज का टॉपिक होने वाला है ओटो वाइरिंग टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक इंपोर्टन इंफोर्मेशन तो भाई जब हम अपने स्टार्टर प्रोग्राम के अंदर हम बीन को जब रिक्वेस्ट कर रहे थे तो हम यह को सिंटेक्स फोलो कर रहे थे यहाँ पे मैं आईडी पास कर दे रहा था फिर मैंने वो करवाया था कि अगर आपको टाइब कास्टिंग से बचना है तो आप यह सिंटेक्स फोलो करोगे पहले क्लास पास कर दोगे और बाद में उस बीन की आईडी पास करोगे तो दोस्तों आप आपको यह विला सिंटेक्स फोलो नहीं करना है आप यह सिंटेक्स यूज़ करोगे जिसमें आप पहले id पास करोगे बाद में class पास करोगे ठीक है syntax ये भी सही है बट इसकी internal working कुछ और है ठीक है इसके उपर मैं full flash एक वीडियो बना दूँगा बट अभी के लिए आप ये syntax follow करना ठीक है और हम कुछ इस scenario पर काम कर रहे थे कि मेरा employee है उसके अंदर एक dependency थी address और एक dependency थी technology अब देखो है हमने जब setter injection किया था हमने application context में property वाला tag यूज़ किया था यहाँ पी क्या था मैं अपनी dependency को inject करने के लिए ये reference वाल attribute यूज़ कर रहा था उसी तरीके से जब constructor injection कर रहा था तो मेरा बस tag change हुआ था constructor argues हुआ था और यहाँ पी भी मैं reference दे रहा था ठीक है address की bean ID और technology की bean ID ठीक है तो भई अब यार मुझे की बात बताओ ये reference मैं खुद से दे रहा हूँ मतलब क्या है ये manual process हो रहा है dependency injection करने का ठीक है अब हम करते हैं बात करते हैं auto wiring की तो auto wiring का simple मतलब है automatically हमको dependency injection करनी है ठीक है अब इसके कुछ modes होते हैं तो पहला mode है no no का मतलब है कि भाई कोई auto wiring नी जो default जो चलती है मतलब manual वाली समझ लोग तरिके से ठीक है इसका example दिख लेते हैं अभी तो देखो मैं आगे अपने code पे तो basically वही scenario है हमारा employee इसके अंदर ये दो dependencies पड़ी है address and technology ठीक है एक और important update ये है जो auto wiring है वो objects के उपर valid होती है ठीक है तो इसका मतलब इसके उपर ये valid नहीं है तो ठीक है यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे भी getter लगा हुआ है एक setter लगा हुआ है उसी तरीके से एक हमारा था address यहाँ पे street number है और state है getter and setter है अब आजाते हैं application context के अंदर देखो अब आजाते हैं application context के अंदर आए यहाँ पे भी property tag यूज हो रहा है मतलब setter injection है अब मुझे यहाँ पे auto wiring करनी है ठीक है basically मुझे क्या remove करना है यह ref को remove करना है मैं चाहता हूँ spring खुद से ढूंडे और यहाँ पे dependency को inject करे तो पहला जो हमने जो देखा था वो देखा था auto wiring का जो mode देखा था हमने देखा था no तो auto wiring कैसे start करनी है उसके लिए आपको जो tag यूज करना है उसका नाम है auto wire तो मैंने यहाँ पे जो attribute यूज कर लिया वो है auto wire यहाँ भी मैं value pass करूँगा no first of all no no का मतलब है कि यह manually है कोई auto wiring नहीं चाहिए तो अब आपको यहाँ पे reference रखना ही पड़ेगा तो ठीक है मैं आता हूँ अपने application के अंदर एक बार इस program को मैं start करता हूँ तो भाई इसने जो हमारा जैसे set injection हो रही थी वो ही वाली values को print कर दिया चलो तो यह वो ही बोल रहा है no का मतलब है default auto wiring mode इसका मतलब है कोई auto wiring नहीं होगी अब वो second आया by name तो by name क्या बोल रहा है injects the object dependency according to the name of bean in such case the property देखो यह line बहुत important है property and bean name should be same ठीक है और internally यह भी set injection ही होती है तो जार इसको और easy word में समझाता हूँ तो यह पता है क्या बोल रहा है यहाँ पर मेरी dependency inject हो रही है dependency हो रही है मेरी employee class में ठीक है यहाँ पर इसका नाम क्या ADR इसका नाम है technology तो अब देखो यहाँ पर जब मैंने address बना रखा है यहाँ पर address इसकी ID क्या है इसकी है address इसकी है technology तो कह रहा है भाई यह नाम भी same होने चाहिए क्यों होना चाहिए क्योंकि dependency के मैंने यह जो name है वो ADR और tag रखा हुआ है और यहाँ पर मैं कुछ और ID कर रहा हूँ ठीक है अब इसको हम prove करते हैं तो prove कैसे करते हैं मैं यहाँ पर अभी कले लिखता हूँ by name मैंने यहाँ पर लिखा by name और एक बार मैं इसको run करके दिखाता हूँ आपको मैंने यहाँ पर run किया दो second चोटी सी गलती होगी है देखो अभी क्या automatically यहाँ से उठा ले रहा है REF लगे होए ना तो मैं को इसको comment करना है ओके इसको मैंने comment कर दिया ठीक है अब देखो भई कही मैं reference न्यूस कर रहा हूँ automatically wiring होने वाली है ठीक है अब इसने error दे दिया और यहाँ पर इसने यही बोला कि भई get street number नहीं मिल रहा है क्योंकि वो injectी नहीं तो मिलेगा कहां से और यह null pointer दे रहा हुगा इसने null pointer दे दिया अब क्या था मैंने क्या बोला था कि भई name same होने चाहिए इसका नाम था ADR अगर मैं इसको यहाँ पर copy करके इस bean की ID भी ADR कर देता हूँ उसी तरीके से technology की भी tag कर देता हूँ मतलब जैसे मैंने employee में यहाँ पर ADR and tag use किया था हमारी application context.xml में ID को भी मैं वही नाम देता हूँ ठीक है मैं अभी save करता हूँ यहाँ पर आया और मैंने इसको run किया और यह values पूरी सही आ गई ठीक है तो यह वो बोल रहा है कि property और b name should be same तो यह मतलब है आपका auto wiring by name ठीक है अब एक और एक और तरीका होता है उसे बोलते है by type ठीक है इसकी भी definition पढ़ लेते है यह क्या बोल रहा है injects the object dependency according to type ठीक है वो कह रहा है search कर रहा है property को it searches the property class type in configuration file then injects the property of search being is found otherwise an error is raised तो यह रहा है basically क्या बोल रहा है आप अपनी यहां पर ID भाई कुछ भी रख दो इसको ID से मतलब नहीं है ठीक है इसको मतलब कैसे है यह यहां पर आया और इसने चेक किया यहां पर लगा हुआ है auto wiring by type लगा हुआ है यह intelligent है वो देखना यह है auto wiring by type लगा हुआ है वो अंदर है उसने देखा यार भाई मेरी employee class में दो dependencies है एक क्लास टाइप के है address एक क्लास टाइप है technology ओके तो फिर से जाता है हमारी context के अंदर वो यहां पर देखता है भाई अच्छा एक यह वली बीन है जिसका type है address ओके उसको ID से तो मतलब भी नहीं है यहां पर एक ऐसी बीन है जिसका जो क्लास टाइप है वह टेक्नोलोजी ओटोमेटिकली वह यहां पर उनको इंजेक्ट कर देता है ID में बोड़ों कुछ भी रख लो देखो मैं OTCD कुछ भी लिख रहा हूं यहां पर मैं यहां पर आया and मैंने एक बार run किया तो यह देखो यह भाई run भी हो गया ठीक है एक बार value change करके भी दिखायता हूं करको आप यह मत बोलना कि भाई करनाटकन पंजाब कि भाई एक cache से उठा रहा है ठीक है एक बार फिर से run कर लेते हैं तो भाई करनाटकन पंजाब कर लिया तो यही थी मेरी तीन अभी मैंने भी तीन बताई है आपको तो एक बार देख लेते हैं एक थी नौ जिसका मतलब है manual वारा काम करना है ठीक है उसके बार था by name name क्या कह रहा था जो property का name और जो अपने xml में जो id में जो word रख है वो same होना चाहिए property और बी name शुड़ भी same ठीक है